Commodity Ki ABCD में। विश्वमोहन हमारे साथ। विश्वमोहन जुड़ गए हैं। विश्वमोहन बताइए आज क्या है स्पेशल?
देखिए, आज Commodity Ki ABCD में हम बात करने वाले पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विसेज की। Commodity market में भी इसका दायरा अब धीरे धीरे बढ़ रहा है। ये सर्विसेज अब Commodity market तक भी पहुंच गई है और, और कई सारे ऐसे इन्वेस्टर्स हैं जो PMS सर्विसेज Commodity market के लिए भी ले रहे हैं। और होता क्या है, एक प्रोफेशनल मैनेजर आपका फंड मैनेज करता है, लेकिन म्यूचुअल फंड से ये अलग इसलिए है क्योंकि म्यूचुअल फंड में एक पूल ऑफ फंड्स होता है जिसका इन्वेस्टमेंट होता है। यहाँ पर हर क्लाइंट का हर का अपना अकाउंट होता है और उसका फंड मैनेजर उसको मैनेज करते हैं। मिनिमम इन्वेस्टमेंट रकम यहाँ पर 50 लाख रुपए लगती है और इसका रेगुलेटर भी सेबी है, सेबी का रेगुलेशन है। और जो इन्वेस्टमेंट होता है वो इक्विटी, कमोडिटी, डेट में होता है, रियल एस्टेट में भी होता है। अब बात करते हैं हम AIF की। AIF के कितना डिफरेंट है PMS के मुकाबले। AIF यानी alternative investment funds, वो जो ट्रेडिशनल इन्वेस्टमेंट होता है इक्विटी Commodity market में या डेट मार्केट में, उसके बियॉन्ड जाकर यहाँ पर AIF में इन्वेस्टमेंट किया जाता है। alternative investment फंड जो होते हैं वो निवेश करते हैं और एक प्राइवेट पूल बनाया जाता है फंड्स का। वो इन्वेस्टमेंट कहाँ होता है, जो प्राइवेट इक्विटीज होती है, वेंचर कैपिटल होते हैं, हेज फंड्स होते हैं, रियल एस्टेट्स में इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड जितने फंड्स होते हैं, तो इसका दायरा काफी बड़ा होता है। आपको बहुत ज़्यादा रिटर्न मिलने की भी संभावना रहती है और रिस्क भी बहुत ज़्यादा रहती है। और इसका जो मिनिमम इन्वेस्टमेंट है 1 करोड़ का है। अगर आप हाई रिस्क एपेटाइट वाले इन्वेस्टर हैं तो डेफिनेटली लॉन्ग टर्म के लिए आप AIF का भी चुनाव कर सकते हैं, अपने रिस्क एपेटाइट गोल के हिसाब से तय कर सकते हैं। लेकिन आज ग्यारह बज के तीस मिनट पर हम बात करने वाले हैं एक बेहद ही खास इंटरेस्टिंग एक ही, क्योंकि डेट सीलिंग पर किस तरह की डील हुई है, डेट पर क्या फैसला लेकर आने वाला है, ये हम खास आज ग्यारह बजकर तीस और उसका क्या डेट से क्या Commodity market का मामला सेट हुआ है ये बताएंगे ग्यारह बजकर तीस मिनट में, खास करके बुलियन मार्केट को लेकर और क्रूड मार्केट को लेकर।
ठीक है, शुक्रिया विश्वमोहन। चलिए फटाफट आगे बढ़ेंगे फैजाबाद से।